इसमें आज हम जिन दो टापिक्स को डिसकवर करेंगे उनमें पहला टापिक है एक्वेयन्स आप सरकल और दूसरा है प्रापर्टीज एंड रिजर्ट्स प्रॉम जेनरल एक्वेयन्स और इसमें जो एक्वेयन्स होंगी तो अभी इन दोनों टापिक्स से रिलेटिड जो एमसी क्यों है जो कि हमें इन दोनों कंसेप्स को समझने में और असानी करेंगे वारी मदद करेंगे हम उनको बन बैवन डिसकस करते हैं फर्स्ट एमसी क्यों जी हमारा के ता सरकम सेंटर आफ दा राइट एंगल्ड ट्राइ थी क jag刚 करें यहां पर एक सर्कल कंस्ट्रक करता हूँ ठीक है यहां पर सको में ट्रॉ करने की कोशिश करता हूँ कि सहीतरा ड्राव हो ठीक आप पर्सक्र करें सरकल है और अब एक राइट अगल मैं बनाते हैं जो कर दने कुछ इसוצरा से हैं यहांसी ट्रैंुल जिसमें जो ह तो इसमें जो सर्कल का सेंटर होगा यह साइट जो कि आपको 90 के सामने नजर आ रही हाई पार्टीनियू साइट यह किस तरह से बनता है अगर हम इसकी कंस्रक्शन पर जाएं तो हम यह बात जानते हैं कि हम एक ऐसा पॉइंट तलाश कर रहे होते हैं इस प्लेन का जिसका डिस करेंगे और यह द्यार यह रइंग्व करेंगे और वो जो पॉइंट उपारी होगा वो मिड़ पॉयंट यहां पर जो हमारे पास सटमी है वह best option होगा, यानि हम कहेंगे कि circle जो है, वो उसका center कहां पर है, इसको circum circle कहा रहे हैं, इसका circum center जो है, mid point of hypotenuse पर है, next mcq हम solve करते हैं जी, इसकी statement है कि equation of a circle with center at origin and radius 3 is, अब इन given equations में से कौन सी वो equation होगी, जो कि circle की equation होगी, ठीक है, जिसका center हम origin रखते होंगे, और radius 3 होगा, देखें, अगर हम reverse engineering के process को use करें, method को use करें, अगर हम option a को देखते हैं, ठीक है, चुकि हमने radius 3 की बात की है, अब बगर मैं first करें, यहाँ पर एक coordinates बना देता हूँ, ठ करें, origin है, ठीक है, और distance को गए, मैं 3 unit करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर भी 3 units होगा, ठीक है, long, y axis यहाँ पर भी 3 होगा, फिर इस तरह से जब इदर पहुंचेंगे, यह भी 3 units लग होगा, positive में, axis के long, कहने का मक्सद यह है कि, इस circle में जितने भी points आते हैं, ठीक है, उन answer है, वो equal to radius के square के बराबर आना चाहिए, यानि 9 के बराबर आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर 0, 3 हम लिखेंगे, यहाँ पर कुछ जो point होगा, x तो coordinate 0 होगा, लेकिन y negative में होगा, यहाँ पर x positive होगा, 3 और y 0 होगा, यहाँ पर x negative 3 होगा, लेकिन y 0 होगा, तो आप देखें यहाँ पर, मतलब यह जो condition है, अगर आप इस equation को देखें तो इसमें, जो यह sum हमें बताया जा रहा है, square के बाद वो 3 बताया जा रहा है, जबके radius 3 है, और हमने बात पर रखी है, कि जब हमारे पास equation of circle, अगर वो मतलब किसी भी point पर intersect करती है, ठीक है, x minus h whole square, plus y minus k whole square, यह equal to होता है, r square के, ठीक है, अब इसमें चुके h और के 0, 0 आगे है, region के coordinates, तो यह x square plus y square equal to 9 आएगा, ठीक है, जो के फिर equation 1 में, मतलब हमें नजर आ रहा है, और अगर इस, इनमें अगर हम value put भी कर लें, x की और y की, चुके इस property को अगर हम deal करें, तो देखें आप, यहाँ पर ह भी कर सकते हैं, देखें, अगर हम x 0 का square लें और plus y की value 3 रखें और इसका square लें, उनका sum करें, तो 0 प्लस 3 square 9, यह 9 के एक पला आ रहा है, जो के true, ऐसी तरह आप कोई भी point select करें इस circle का, उसका square का sum 9 नहीं बनेगा, लेकिन इन तमाम equation में ऐसा नहीं हो रहा है, इसलिए हम कह इसकी जो solve करते हैं, इसकी statement यह है, the equation of the circle passing through the points 5, 10, मतलब जिसमें first term जो 5, second term 10 है, second order pair है, उसमें first term 6, second 9, और third order pair में first term minus 2, third, मतलब 3 जो second term है, is, अब इसमें से कौन सी equation है, जो के circle की equation represent करी, लेकिन ऐसे circle की जो के in points को, या in points से pass कर रहा है, ठीक है, तो जारी बात है कि इसके फिर coordinates in points की coordinates हो है, वो given equation of circle को satisfy करें, ठीक है, इसलिए हास से अगर हम देखें, तो हमारे पास जो, मतलब हम इसको reverse engineering के technique से इसको check करते हैं, देखें, जैसे अगर इस point के वाले से में बात करूं, इसको first equation में put कर करके देखते हैं, x की जगा minus 2 और y की जगा 3, तो यह देखें, minus 2 का square 4 और 3 का square 9, 4 plus 9, 13 बन गया, ठीक है, 13 और 3 minus 2 से multiply होके minus 6, तो इसको इतना आजेगा, 7, अब 7 में plus कर देंगे, हम 2 into 3, 6, तो यह तो हमारे पास जवाब 13 आ जाता है, ठीक है, तो इसका मतलब कि यहाँ पर 0 नहीं आ रहा है, इस यह a option नहीं हो सकता, ठीक है, बी option को check करते हैं, अगर हम x की जगा minus 2 put करें, तो यह plus 4 और यह 9, तो यह 13 बन गया, ठीक है जी, अब minus into minus, यह 8 आ जाजेगा, और प्लस 15, अब आप देखें 15 और 13, 28, 28 में आप 8 आट कर दें, 36 में 36 माइस का 0 आता है, इसका अब यह equation हो सकती है, अभी हम C को देखते हैं, कैसी तो नहीं, ठीक है, जोनी एक point हमने जो सबसे easy था, जिसे check करना, उसे हम check करने, इस equation को अगर हम देखें, ठीक है, इसमें य 8 आजएगा, चुकि 4 multiply by minus 8 आजएगा, और प्लस 12, 3 से multiply by 36, तो देखें, 36 प्लस 13 यह तो 49 में से 8 पर यह तो नहीं बनता है, ठीक है, यह सी option भी नहीं, और D को अगर हम check करें, तो इसमें, मतलब यह 13, 13 प्लस हो जाएगा, 8, क्योंकि यह minus 4 है, 13 और 8 एड हो जाएएं, तो 21 ठीक है, और इसमें से minus कर लेंगे, हम 3 into y, मतलब 9 और minus 15 को, तो देखें, minus करेंगे 21 में से 9 को, तो यह हमारे पास आजाता है, 12 ठीक है, 12 आजाता है, और 12 में से अगर आप 13, 15 को सोरी minus करें, तो minus 3, यह 0 नहीं आ रहा है, इसका मतलब सिफ भी ही equation ऐसी है, जो के, मतलब इन given points में से, जो given एक point है, उसको satisfy कर रही है, इसका मतलब के, यह जो option B है हमारा, वो ही best option है, ठीक है, और हम इसे mark कर देंगे, चुके, जब एक point को satisfy करेंगे, इसका रस्तारों को भी यह satisfy करेगा, यही वो equation of circle है, यह वो circle है, जो के in points, given points से pass कर रहा है, next mcq solve करते हैं, इसकी statement इस तरह से है, which is not the equation of circle, which touches both axis and is of radius 13, यही इन में से, वो कौन सी equation है, जो है, circle की equation नहीं होगी, और ऐसे circle की equation ही होगी, जो के, दोनों axis को touch कर रहा हो, और जिसका radius 13 हो, अगर हम देखें, तो यह जितनी भी equations given है, तमाम, जो है, वो, एसी circle की equation है, जो के, x-axis को भी touch कर रहा है, और y-axis को भी touch कर रहा है, चुक्के इसमें हमें यहां से पता चल रहा है, कि x-h, जब हमने इसका formula drive किया था, ठीक है, standard formula, y-k whole square equal to r square लिखा था, तो इसमें h और k, वो, मतलब हम, आप समभलनें के, वो points है, या वो coordinates है, एच वो coordinates है, जहां पर, के, जो हमारे पास circle है, वो x-axis को जाँ touch कर रहा है, और k, वो, हमारे पास, मतलब coordinate है, y-coordinate है, जहां पर उसने y-axis को touch कर रहा है, तो यहां पर तो हमें नजर आ रहा है, कि इन तमाम में, एच और k की value मौझूद है, ठीक है, इसका मतलब यह तीनों ही equations, जो है, वो, ऐसे circle की equations है, जो के, बहुत axis को touch कर रहे हैं, जिनका radius भी 13, चुक्क रहे हैं, 13 square हो ता 169, इसमें भी 169 है, भी 169 है, भी 169 है, इसका मतलब इस question का जो best option होगा, भी none of these हो, यानि इसमें कोई भी ऐसी equation नहीं है, जो के, ना represent कर रहे हो, ऐसे circle को, जो दोनों axis को भी touch कर रहा हो, रेडियस इसका 13 हो, next mcq solve करते हैं, इसकी statement है कि, coordinate of center of the circle of equation, x square plus y square plus 2gx, यहां वरके plus 2x है, plus 2x plus y plus 17 equal to 0 is, यहनि हमें पता है कि, हमें पर general equation of circle क्या होती है, कि, x square plus y square, ठीक है, plus 2 times gx, plus 2 times fy, plus c equal to 0 होती है, ठीक है, अब इसमें जो हमारे पास center के coordinates होते हैं, वो minus g और minus f होते हैं, हम reverse engineering को यहाँ पर use करते हैं, देखें, अगर, अगर हम इधर से देखें, तो हमारे पास negative of g, अगर 1 है, तो फिर उसका positive होगा minus 1, ठीक है, चुके negative का positive, तो positive का negative, ठीक है, तो यहाँ पर तो minus, मतलब फिर x होना चाहिए, तो minus 2x होना चाहिए था, और यहाँ पर जो है, वो अगर y की value, पर, sorry, f की value, अगर 2 है, तो फिर इस जगाँ पर already 2 है, तो 4 फिर हो जाता, ठीक है, minus 4y होना चाहिए, तो इससी a option नहीं हो सकता, c में भी बिल्कु यहीं वज़ा है, ठीक है, d में भी नहीं हो सकता, क्योंके यहाँ पर positive sign है, जबके यहाँ पर इनके साथ हम negative sign पूट करते है, minus g, minus f, तो यहाँ से कर हम देखें, तो g की value, जो हमारे पास है, वो 1 है, ठीक है, और f की value, जो हमारे पास आ रही है, चुके यहाँ पर 2fy होता है, अब 2f अगर 1 के एकपल होगा, तो जारी बात है, f जो है, वो 1 over 2 के एकपल होगा, ठीक है, तो हमने चुके center के coordinates बताएं, तो minus 1, minus 1 by 2, जो option number b में लिखा होगा, लिखा हुआ है, यही हमारा best option होगा, यहाँ पर, और हम इसा से बता देंगे center के coordinates, next mcq देखते हैं जी, इसकी statement है, if g square plus f square minus c, जो के अगर under root के अंदर होता है, इकवल to radius के होता है, अगर यह answer ही 0 आजए, तो इस तरह के circle को क्या कहेंगे, the circle is dash, मतलब क्या से infinite circle कहा जाएगा, single point कहा जाएगा, imaginary कहा जाएगा, circle या पी unit circle कहा जाएगा, ठीक है, या बलके मैं imaginary circle भी लिख लेता हूँ, यह ज्यादा best हो जाएगा, तो देखें, यह बात हम जानते हैं कि unit circle उस वक्त होता है, जब radius 1, यह तो 0 आगया, ऐसा circle जिसका radius ही 0 जो उसे हम कहते हैं, यह point है, single point, ठीक है, यह basically आप समलो कि इस point, single point की definition है, तो यह हम इस option B को जो हम mark करेंगे, imaginary circle वो होता है, जिसका radius जो है, वो मतलब negative आए, ठीक है, यह value हमारी का negative में आती, तो यह imaginary आप कहते हैं, ठीक है, जबके positive के case में real circle होगा, तो इस तरीके से हम इ इस MCQ को जो है, वो समझ सकते हैं, नेक्स MCQ साल करते हैं, इसकी statement है, कि radius of the circle of equation, 13 x square plus 13 y square minus 52 x plus 39 times y equal to 0 is, यानि ऐसे circle जिसकी equation यह given है, उसका radius क्या होगा, यह basically हम से पूछा जा रहा है, ठीक है, अब देखें, हमने, चुके formula हमारी जएदा help कर रहा है, यहाँ पर, अगर हम इस चीज़ को समझने, ठीक है, तो हम जानते हैं कि radius का जो formula होता है, वो स्क्वेर root of f square plus g square minus c, ठीक है, और हमाँ पास जो standard form होती, general form होती, equation of circle की होती, x square plus y square plus 2 times gx plus 2 times fy and plus c is equal to 0, अगर आप देखें तो इस equation में अभी x square का coefficient 1 नहीं है, हम अगर 1 बनाने के लिए 13 से पुरी equation को divide कर दें, दोनों तरफ, ठीक है, तो हमें एक अंदाजा हो जाएगा, कि यहाँ पर जो x का coefficient है, वो minus 52 नहीं बनेगा, फिर, वो क्या बन जाएगा, 52 divided by 13, यानि minus 4, जो के 2g के बराबर है, तो इसका अब तब g किसके बराबर हो जाएगा, फिर minus 2 के, इसी तरह 39 जो है, वो जब divide होगा 13 से, तो यह 3 आएगा, और 3 किसके बराबर होगा, 2f के, चुक्के y का coefficient 2f, तो हमारे पास 3 by 2 यह आजेगी value f, ठीक है, अब इन values को अगर हम, इस formula में दर्ज करो, c हमने देखा, इस case में c नहीं है, 0 है, ठीक है, तो हम radius of circle मालूम कर सकते हैं, ठीक है, f square की जगा हम लिखेंगे, 3 by 2 का square, ठीक है, और plus, minus 2 का square, और minus c की जगा 0 सब्ट्रेक्ट भी करने तो हमारे पास कोई उसका फर्क नहीं पड़ता, answer पर, ठीक है, 3 by 2 का square होता है, 9 over 4, जबके minus 2 का square होता है, positive 4, ठीक है, यहाँ पर जो options हैं, वो basically, access student यहाँ पर कुछ गलतीयां ऐसी कर देते हैं, जिसे के वो एक 30 option से गलत option तब यह दूस आप्शन स ठीक है, यहाँ पर अगर हम देखे तो 4 इनका LCM बन रहा है, ठीक है, अब यह 4 यहाँ पर diviser इसका 1 है, ठीक है, इसको भी हमने 4 बनाना है, क्योंकि 2 fraction था bad होती जब इनका diviser एक हो, तो हमें पता चल गया 4 LCM आगता है, यहाँ तो 4 लिखा है, यह 9 आजएगा, अब यहाँ 4 नहीं है, इसका होता हमें 4 से multiply हो, numerator को भी करना और denominator को भी, तो numerator में multiply होके 16, 16 और 9 आजएगा 25 आजएगा, अब 25 का square root होता है 5 और 4 का होता है 2, तो radius यूँगे positive होता है, इसलिए हम यहाँ positive की बात करेंगे, और 5 by 2 जो option number D में available है, answer, वही हमारा best option होगा, जो कि इस question के लि 5 जो जाओ।